नीरजा चाय का कप रमन की तरफ बढ़ाते हुए बोली, अरे वाह, तुम तो बड़े काम के आदमी हो, आते ही तुमने पंखा ठीक कर दिया। मैं कब से परेशान थी, इतनी गर्मी पड़ रही है और यह पंखा चल ही नहीं रहा था। रमन ने कहा, मैडम मैं तो बहुत काम का आदमी हूँ, आप जो करवाना चाहो मैं कर दूँगा। नीरजा ने अपना दुख बताते हुए कहा, एक तुम हो, कितनी अच्छी अच्छी बातें करते हो, और एक मेरा पति है जो मेरे साथ रोमांस प्यार करता ही नहीं है। लगता है तुम्हारे जैसे आदमी को मैं अपना दोस्त बना लूँ। रमन मुस्कुरा दिया। रमन नीरजा का पड़ोसी था। बोला, मेरा जैसा क्यों, मुझे ही बना लो। नीरजा रमन के बगल में बैठकर मजाक कर रही थी और बार बार उसके हाथों में अपना हाथ रख देती थी, तो रमन भी पीछे नहीं हटा, उसकी छाती पर हाथ रखकर उसे दबा देता था, क्योंकि नीरजा ने ढीले गले का सूट पहन रखा था जिससे उसके अंदर का बदन साफ दिखाई दे रहा था। रमन की उंगलियां अब तो जहां तहां पड़ने लगी। अब रमन समझ गया था कि नीरजा मेरे साथ बिस्तर पर जाने के लिए तैयार है। रमन ने हल्का सा धक्का दिया तो नीरजा बेड के एक किनारे धड़ाम से गिर गई और रमन उसके पैरों की तरफ उठकर बैठ गया। रमन ने धीरे धीरे उसके कपड़े उतार दिए। कुछ ही देर में नीरजा की टांगें बाहर निकल आईं। गोरी टांगें देखकर रमन को अब बर्दाश्त नहीं हो रहा था। रमन ने अपने शरीर को कपड़ों से आज़ाद कर दिया और नीरजा के ऊपर लेटकर ज़ोर ज़ोर से प्यार करने लगा। दस मिनट तक रमन ने प्यार किया और दोनों थक कर अलग हट गए। नीरजा ने रमन को तौलिया दी तो उसने अपना पसीना पोंछा और एक गिलास पानी पीकर बाहर निकल आया। अब नीरजा सोच रही थी कि ये तो बड़े काम का आदमी निकला, अब तो मैं पंखा खराब होने का बहाना लेकर रमन को बुलाती रहूँगी और ज़िंदगी का मज़ा लूटती रहूँगी, क्योंकि मेरा पति तो किसी काम का नहीं है। वह बाथरूम गई और नहा धोकर दूसरे कपड़े पहन लिए। धीरे धीरे नीरजा को रमन से प्यार हो गया और वह रमन को बुलाकर अपने कमरे में रोज़ यही काम करने लगी। रमन भी नीरजा से बहुत मोहब्बत करने लगा। उसे एहसास दिलाया कि वह तुम्हारे जैसी मोहब्बत किसी से नहीं करता। नीरजा भी रमन की मोहब्बत में पूरी तरह डूब चुकी थी। यह राज ज़्यादा दिन तक नहीं चला। एक दिन नीरजा का पति अचानक आ गया और यह सब देख लिया। उसके पति ने नीरजा को बहुत मारा और रमन को धक्के मारकर बाहर निकाल दिया। फिर उसने नीरजा को तलाक देने की धमकी दी तो नीरजा पैर पकड़कर रोने लगी। फिर उसके पति ने उसे माफ़ कर दिया और आगे से ऐसा ना करने को कहा।